तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Ashish Gamer World. Free fire से रिलेटेड ढेर सारे इवेंट एंड अपडेट है, जिसे मैं आप लोगों को आज की वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि यहाँ पे हमारे कुछ नए स्कार्फ के स्किन आए हैं, जिनको मैं अभी दिखाने वाला हूँ और उसकी पॉसिबिलिटी भी शेयर करूंगा कि कब तक आने के चांस है। और आज की वीडियो में आपको ये भी बता देंगे कि हमारा ईवो एके का स्किन या मेगालोडोन अल्फा का स्किन रिटर्न आएगा। और इसके बाद वाला जो हमारा अपडेट है, ये हमारा एशिया free fire Championship के ऊपर अपडेट है। इस अपडेट को गलती से भी मिस मत करना, क्योंकि इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है। और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे हमारे कुछ न्यू ग्लू वॉल के स्किन के बारे में। पर उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिल रहा है, जाके प्यार से सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन प्रेस करके और मैं जरूर सेट करना। इससे क्या होगा कि आपको कोई भी free fire का लेटेस्ट अपडेट मिस नहीं होगा हमारी तरफ से। और हाँ, टाइम पर इस वीडियो को लाइक भी कर देना।
दोस्तों मैं आज आप लोगों को एक न्यू एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिसका नाम है रमी वेल्थ। और इसमें क्या है कि अगर आप लोग साइन अप करते हो तो आपको टेन रुपीज़ मिलता है। तो साइन अप जल्दी से कर लेना, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। एंड उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पे नंबर बाइंड करते हो तो उसके बदले आप लोगों को यहाँ पे थर्टी वन रुपीज़ और एक्स्ट्रा मिलेगा। तो उसके लिए क्या करना होगा कि आपको वीडियो सेक्शन में आना है, इन यहाँ पे आपका फोन नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है एंड यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई कर लेना है। तो आपका नंबर बाइंड होगा एंड आपको थर्टी वन रुपीज़ मिलेगा। अब इस पैसे को आप लोग विड्रॉ कैसे करोगे, उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे आपको गेम खेलना होगा। और गेम खेलने के लिए यहाँ पे आपको मैक्सिमम इलेवन रुपीज़ का रिचार्ज करना होगा, तभी आपका गेम यहाँ पे अनलॉक होगा। आप लोगों को बहुत सारे गेम देखने को मिल जाएंगे, रमी गेम, तीन पत्ती गेम, पोकर गेम, और ये सभी गेम आप लोग पहले भी खेले होंगे और देखे भी होंगे, तो एक बार ज़रूर से ट्राई करना। और उसके साथ आप लोग यहाँ पे इनवाइट एंड अर्न वाले भी ऑप्शन में जाओगे तो फ्रेंड अपने दोस्तों को भी इनवाइट करके आप यहाँ पे कुछ पैसे कमा सकते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। और अगर आप लोगों को विड्रॉ लेना है तो आप लोग अपने बैंक अकाउंट और यूपीआई में ले सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी हम लोग चलते हैं हमारे कल के दिन यहाँ पे जो हमारा एक पोस्ट आया था एफबी में, जहाँ पे हमें वोट करना था, वो भी यहाँ पे हमें लाइक करके, जैसे कि यहाँ पे एक हार्ट लाइक था, एक लो लाइक था, मतलब कि स्माइल लाइक। तो इसमें से आप लोग क्या वोट दिए देखते हैं आज के दिन यहाँ पे कितना वोट आया है, उसके हिसाब से हमने और भी मालूम चल जाएगा कि भाई यहाँ पे कौन सा गन आने वाला है नेक्स्ट हमारे फेडल व्हील के अंदर। तो अभी हम लोग डायरेक्ट चलते हैं हमारे फेसबुक की तरफ। तो फेसबुक में टोटल अभी इस पोस्ट में फोर्टी थ्री थाउजेंड लाइक आ चुका है, जिसमें हम लोग टैप करते हैं एंड देखते हैं कि यहाँ पे हमारा जो हार्ट लाइक है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड लाइक आ चुका है, जो कि बहुत बढ़िया बात है। और उसके साथ अगर आप लोग देखोगे जो हमारा स्माइल वाला इमोट था, मतलब कि लाइक करने वाला स्टिकर इमोजी, तो उसमें हमारा सिक्स पॉइंट नाइन के आया, मतलब लगभग सेवन के आ जाएगा लाइक इसमें। बट यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे हमारा नॉर्मल जो लाइक आता है उसको यहाँ पे नाइन पॉइंट फोर के दिया गया है, मतलब स्कार का कोई वैल्यू नहीं है। पर मैं एक चीज कहना चाहूंगा कि बहुत लोग का आदत है कि जैसे ही देखते हैं पोस्ट फटाफट लाइक कर देते हैं और टर्म एंड कंडीशन नहीं देखते कि इवेंट क्या चल रहा है, तो इसीलिए ये लाइक बढ़ा है। ऐसा नहीं है कि कोई जानबूझ के लाइक किया है। पर मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पे बाकी और जो बंदे हैं और बाकी जो यहाँ पे इमोजी दिए गए हैं लाइक करने के लिए, उसमें भी ये लोग अलग से खतरनाक लाइक किए हैं। अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे हमारा गुस्सा इमोजी, सैड इमोजी, ये सबको लाइक किए गए। मुझे ये समझ नहीं आया कि गुस्सा इमोजी क्यों दे रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि पहले जो बंदे लोग ईवो गन लिए हैं और उनको पता चला कि भाई गन यहाँ पे रिटर्न आ रहा है, तो इसीलिए शायद वो लोग गुस्सा वाला इमोजी यहाँ पे टाइप किए होंगे। और या ऐसा भी हो सकता है कि ज्यादातर बंदे हार्ट वाले इमोजी को यहाँ पे लाइक किए हैं और स्कार वाले जो जितने भी टीम थे वो लोगों को थोड़ा खराब लगा होगा कि भाई उनको यहाँ पे थोड़ा कम वोट मिला है और यहाँ पे स्कार का स्किन रिटर्न नहीं आएगा। और मुझे आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप लोग किसमें वोट किए हो, हमारे एके में या स्कार में। दोस्तों, अब जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है, जो कि हमारे free fire मैक्स के जो क्राफ्टलैंड कस्टम रूम कार्ड है, उसके ऊपर अपडेट है, जो कि आपको कस्टम रूम कार्ड मिलने वाला है नाइन्थ अक्टूबर को, और आज का दिन यहाँ पे सेवन्थ अक्टूबर है। मतलब कि दो दिन के बाद आप लोगों को यहाँ पे क्राफ्टलैंड का रूम कार्ड मिल जाएगा, जो कि बहुत बढ़िया बात है। पर अभी मैं आप लोगों को एक और चीज दिखाने वाला हूँ, जो कि बहुत ज्यादा खास आप लोगों के लिए। यहाँ पे एक न्यू स्कार्फ का स्किन आ रहा है, जो कि अभी आप लोग देख सकते हो, जो कि ब्लैक कलर में आ रहा है। और ब्लैक कलर के स्कार्फ की स्किन नॉर्मल साइज से तीन की चार है। और जहां तक मुझे मालूम है कि यहाँ पे जितने भी पुराने मतलब नए नए आने वाले थे, वो सभी स्कार्फ का स्किन आ चुके हैं। मतलब कि अब हमारा जो अपकमिंग जो स्कार्फ का स्किन होगा, जो कि यही ब्लैक कलर का हो सकता है। पर एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि वापस से जो पुराने स्कार्फ के स्किन है वो भी रिटर्न में देखने को मिल सकते हैं। तो मैं दोनों ही आपको अपडेट शेयर कर दे रहा हूँ, जिससे कि आप लोगों को ये ना रहे आपने कहा था कि यहाँ पे नया वाला स्कार्फ का स्किन आएगा, बल्कि यहाँ पे पुराना स्कार्फ का स्किन आ गया। तो इसीलिए मैं आपको ये चीज क्लियर कर दे रहा हूँ। और एक चीज दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि यहाँ पे आज के दिन यहाँ पे हमारा न्यू टॉप इवेंट में आपको ग्लोबल का स्किन देखने को मिला है। तो आप लोगों को एक और अपडेट शेयर करना था। यहाँ पे आप लोगों को एक और नया ग्लोबल का स्किन देखने को मिलेगा, जिसमें हमारा स्कल रहेगा और डॉलर का थोड़ा सिंबल दिया गया है स्कल में, जो कि अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो ग्रीन कलर के ग्लोबल की स्किन पहले भी आए थे, जो कि एक ही लौता आया था जहां तक मुझे याद है। और इसके बाद यहाँ पे एक नेक्स्ट हमारा ये ग्लोबल का स्किन आ रहा है, जो कि ठीक ठाक है, अच्छा है और न्यू डिजाइन किया गया, जो कि मुझे थोड़ा पसंद आया। पर आज का जो नया टॉप इवेंट में ग्लोबल का स्किन आया है वो भी थोड़ा अच्छा दिया गया है। पर ये ग्रीन वाला ग्लोबल का स्किन ज्यादा से ज्यादा चांस है कि मे भी आपको किसी वेब इवेंट के अंदर देखने को मिले। तो यहाँ पे इसके बारे में बात तो हो चुका है। अब यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं हमारा अपकमिंग टूर्नामेंट के बारे में, जो कि रहेगा हमारा free fire Asia Championship. और यहाँ पे आप लोगों को ये जो टूर्नामेंट है हमारे नवंबर के मंथ में देखने को मिलेगा, जहाँ पे ये नवंबर के मंथ में ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को यहाँ पे स्टार्ट होगा, जो कि आपका रजिस्ट्रेशन भी होगा और मैच भी हो जाएगा उस दिन। और फाइनल यहाँ पे ट्वेंटी एट नवंबर को होने वाला है। तो सभी लोग यहाँ पे याद से इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट ले लेना। और एक चीज दोस्तों, इसमें भी आप लोगों को कुछ माइलस्टोन के रिवॉर्ड दिए जाएंगे जब फाइनल होगा। फाइनल होगा तब आपको देखने को मिलेंगे। अब क्या क्या रहने वाले हैं उसे भी मैं आपको अपने अपकमिंग वीडियो में बताऊंगा। उसके लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन प्रेस करके ऑल में जरूर सेट करना है। दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है ये हमारे न्यू ट्रीटमेंट शॉटगन के ऊपर अपडेट है। यहाँ पे हमारा न्यू ट्रीटमेंट गन तो आ चुका है शॉटगन का। अब उसका यहाँ पे एक नया स्किन भी हमें देखने मिल रहा है, जो कि आप लोग कुछ इस तरह यहाँ पे देखने मिलेगा। और अभी तक इसके अंदर यहाँ पे एट्रीब्यूट्स हमें यहाँ पे शो नहीं किए गए हैं। और ज्यादातर आपको इस टाइप के जो गन रहते हैं ये हमें हमारे ज्यादातर हमारे इलीट पास के अंदर देखने मिलते हैं, क्योंकि इलीट पास के अंदर जो भी गन के स्किन आते हैं उसमें आपको एट्रीब्यूट्स नहीं देखने मिलते हैं। और एक और चीज हो सकता है कि यहाँ पे हमारा जो रैंक टोकन आता है उसमें भी आप लोगों को इस टाइप के गन देखने को मिल सकते हैं। और इसके साथ यहाँ पे हमारा स्नाइपर ट्रीटमेंट गन भी आया था, तो उस गन का भी यहाँ पे एक नया स्किन आया है, जो कि अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सेम उसी कलर का यहाँ पे ये भी देखने को मिल रहा है। पर यहाँ पे इसका एट्रीब्यूट्स मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। इसमें आपको सिंगल रेंज प्लस देखने को मिलेगा, सिंगल यहाँ पे एक्यूरेसी माइनस रहेगा और सिंगल यहाँ पे आर्म पेनिट्रेशन को प्लस किया गया है। तो इस टाइप के कुछ यहाँ पे एट्रीब्यूट्स आने वाले इस गन में। दोनों ही गन के नए स्किन को मैं दिखा चुका हूँ और भी बहुत सारे गन के स्किन बाकी है, जिसे मैं आप लोगों को टाइम टू टाइम दिखा दूंगा। जिसके आने के चांस सबसे ज्यादा है उसी को ज्यादातर दिखाने की कोशिश करूंगा। तो आज की वीडियो आज के लिए इतनी रखते हैं। अगर आप लोगों को हमारा आज का वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना, दूसरों को जरूर शेयर करना। अब मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, फैमिली का भी ख्याल रखना। Bye bye.